Vi APN settings का ये वीडियो मेरे चैनल पे दो महीने के बाद अपलोड हुआ है, क्योंकि मुझे वी का बेस्ट एपीएन सेटिंग्स नहीं मिल रहा था।
बात तो सही है। <laughs>
लेकिन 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 फाइनली दो महीने के बाद मुझे सबसे फास्ट internet APN सेटिंग्स मिल गया, जो आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। क्योंकि इस एपीएन सेटिंग्स को करने के बाद आप कुछ भी चलाओगे internet से तो वो रुकेगा नहीं।
क्यों हिला डाला ना?
तो वीडियो को जल्दी से ठोक के लाइक मारिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
चल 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 चल।
तो इस VI APN settings को करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल के सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद में आपको सिम वाले ऑप्शन पे चले जाना है। फिर आपको अपना VI sim select कर लेना है। फिर आपको वहाँ पे नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सेस पॉइंट के नाम से। आपको सिंपली एक्सेस पॉइंट नेम पे क्लिक करना है। तो आपके सामने जो है डिफॉल्ट एपीएन देखने को मिलेगा। आपको ऊपर या तो नीचे कहीं पे एक न्यू एपीएन या तो प्लस का बटन मिलेगा, आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो न्यू एपीएन का पूरा फॉर्म आ जाएगा। तो सबसे पहला यहाँ पे आपको नेम डालना है, नेम पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नेम डालना है VI four G beta, ठीक है। आपको इस टाइप से नेम डालना है। वी का वी होगा कैपिटल में, स्पेस फोर जी, जी कैपिटल में होगा और बीटा का बी भी कैपिटल में होगा। जैसे मैंने टाइप किया है वैसे आपको टाइप करना है और उसके बाद कर देना है ओके के बटन पे क्लिक करके इसको सेव। अब यहाँ पे ऑप्शन आते हैं एपीएन का, तो एपीएन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्मॉल लेटर में लिखना है वी आई नेट। आपको सिंपली एक साथ लिख देना है vi net, small letter में होगा, ये चीज ध्यान दीजिएगा। उसके बाद कर देना है ओके के बटन पे क्लिक, ये सेव हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है प्रॉक्सी, प्रॉक्सी को छोड़ देना है। पोर्ट का ऑप्शन मिलता है, पोर्ट को भी छोड़ देना है। यूजर नेम पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है नेट बीटा डॉट एक्स। आपको इस टाइप से लिखना है। नेट जो होगा वो कैपिटल में होगा, एन ई टी कैपिटल में होगा। उसके बाद बीटा का बी कैपिटल में होगा और उसके बाद आपका जो होगा यहाँ पे बीटा का बी कैपिटल के बाद ई टी एक स्मॉल लेटर में होगा। उसके बाद डॉट एक्स स्मॉल लेटर में लगा देना, मतलब जैसे मैंने लिख दिया है वैसे आपको सिंपली लिख देना है नेट बीटा डॉट एक्स लिख के यूजर नेम में इसको कर देना है ओके के बटन पे क्लिक और ये सेव हो जाएगा। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है पासवर्ड, पासवर्ड को छोड़ देना है। सर्वर पे क्लिक करके आपको यहाँ पे लिखना है स्मॉल लेटर में W W W dot Google dot com. अब गूगल डॉट कॉम सर्वर में लिखने के बाद में ओके के बटन पे क्लिक कर देना है, ये सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद में अब आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एम एम एस सी, इसको छोड़ देना है। एम एस प्रोक्सी को भी छोड़ देना है, एम एम एस पोर्ट को भी छोड़ देना है, एम सी सी और एम एन सी को भी छोड़ देना है, कुछ नहीं करना है। ऑथेंटिकेशन टाइप का जो एक ऑप्शन आपको मिलेगा इस पर क्लिक करके आपको सेकेंड नंबर वाला पी ए पी पैप को सिलेक्ट कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा एपीएन टाइप, एपीएन टाइप को कुछ नहीं करना है, जैसे होगा वैसे ही रहने देना है। फिर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एपीएन प्रोटोकॉल, आपको सिंपली एपीएन प्रोटोकॉल पे क्लिक करके I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। उसके बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा एपीएन रोमिंग प्रोटोकॉल, इस पर भी क्लिक करके यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है I P V four slash I P V six. उसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करेंगे तो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको बियरर, बियरर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा अनस्पेसिफाइड पे ये टिक होगा, चेक बॉक्स होगा, तो इसको क्या करना है अनचेक कर देना है, हटा देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है L T E, H S P A P, H S P A, H S U P A, H S D P A, इसको भी सिलेक्ट करना है। उसके बाद यू एम टी एस, उसके बाद ई डी जी, इसको भी सिलेक्ट कर लेना है और ओके के बटन पे क्लिक करना है। एक जी पी आर को भी सिलेक्ट करना है, सॉरी जी पी आर को भी सिलेक्ट कर लेना है, ओके के बटन पे क्लिक करना है, ये सेव हो जाएगा। और अगर आपके फोन में इतना ज्यादा बियरर सिलेक्ट नहीं होता एक साथ तो आपको सिंपली सेकेंड नंबर वाला एल टी ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको सिलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर देना है, फिर ये सेव हो जाएगा। अब अब इस एपीएन सेटिंग्स को पूरा सेव करने के लिए मोर के बटन पे क्लिक करके आपको सिंपली सेव कर देना है। सेव जैसे ही करेंगे तो V I four G beta का एपीएन क्रिएट हो जाएगा। इस पर आपको क्लिक करके अप्लाई कर देना है। देन आप अपने फोन में इंटरनेट चला करके देख सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा फास्ट इंटरनेट देखने को मिलेगा। हो सके तो एक बार फोन को रिबूट कर दीजिएगा और फिर से एपीएन सेटिंग्स में जाकर के उस एपीएन को सिलेक्ट कर दीजिएगा जो अभी आपको मैंने बताया है बना करके, और फिर आपका इंटरनेट बहुत ज़्यादा फास्ट चलने वाला है। दोस्तों आपका कितना ज़्यादा इंटरनेट फास्ट हुआ नीचे कमेंट करके जरूर से बताइएगा और वीडियो को ठोक के लाइक मार दीजिएगा। बहुत मेहनत के साथ आपके लिए वीडियो बनाया है। और अगर आप चैनल पे पहली बार आकर के वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट कमाल के वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय।